जय श्री राम भक्तजनों। प्यारे भक्तों, सपने में संभोग के दृश्य क्यों दिखाई देते हैं? भक्तों, यह एक ऐसी प्रक्रिया है जिसको हम जान करके और अनजान बने रहते हैं। यह कोई गहन चिंतन विषय नहीं है। ऐसा अधिकतर होता रहा है और होता, हो रहा है और होता रहेगा। देखिए, जहाँ तक संभोग क्रिया है, यह प्राकृतिक है, लेकिन आउट ऑफ़ लिमिट हर चीज़ डेंजर होती है। आप जिस चीज़ के बारे में ज़्यादा सोचेंगे, वही आपके मन के अंदर ख्याल आएँगे। आप जैसा देखेंगे वैसा ही ख्याल आएगा, आप जैसा पढ़ेंगे वैसा ही ख्याल आएगा। तो सपने के अंदर जो संभोग के दृश्य दिखाई देते हैं वह इसलिए देते हैं कि जो लोग ज़्यादातर इस तरह की पुस्तकें पढ़ते हैं, इस तरह के दृश्य देखते हैं, या उनके मन में ऐसा विचार बना रहता है, तो उनके साथ ही ऐसा होता है। इसको रोकने के लिए एक हम आपको बहुत सरल उपाय बता देते हैं, बहुत बढ़िया है और बिना पैसे का है, सस्ता है। उसके लिए आप भगवान का ज़्यादा से ज़्यादा नाम जप करें, उसका सुमरन करें, धार्मिक पुस्तकें पढ़ें, धार्मिक प्रवचन सुनें, तो आपकी जो मन की धारा है वह उधर की तरफ बहने लगेगी, धार्मिकता की तरफ, नाम जप की तरफ। तो उधर से आपका विचार रुक जाएगा, क्योंकि स्वप्न में वही आता है जो हम सुनते हैं या बोलते हैं या हम देखते हैं या हम पढ़ते हैं, और कुछ आता ही नहीं है। तो इस चीज़ को रोकने के लिए आपके अंदर जो संभोग की क्रिया है वो ना आए और स्वप्न आपको ऐसे दिखाई ना दे। केवल और केवल एक यही उपाय है और कोई उपाय नहीं है। आप अपनी दिशा को बदल दे तो आपको यह स्वप्न देखने बिल्कुल बंद हो जाएँगे और आपकी जो सुरती है वह उधर को लगने लगेगी। और जब सुरती नाम जप में, ध्यान में, सुमरन में, सत्संग में लगेगी तो आपको फिर उसी तरह के स्वप्न भी आएँगे।
आपको उस तरह के विचार भी बन जाएँगे। और आपको एक फ़ायदा और होगा कि आपका जो भविष्य है वह अपने आप बिना बनाए बनने लगेगा। लेकिन लोग क्या करते हैं, भगवान श्री कृष्ण ने कहा है कि भोग मैंने भोगने के लिए बनाए हैं, लेकिन आसक्ति के लिए नहीं। जो ज़्यादा आसक्त हो जाते हैं, उनको स्वप्न में ऐसा होता है। जो आसक्त नहीं होते हैं, उनको नहीं होता है। इसलिए किसी भी एक नाम जप को छोड़ करके, भगवान के सुमरन को छोड़ करके किसी भी चीज़ में आसक्त नहीं होना चाहिए। अगर आसक्त होना है तो प्रभु के भजन में नाम जप में हो। तो श्री कृष्ण भगवान ने यही उपदेश दिया है कि किसी भी चीज़ के अंदर आसक्त ना हो दुनिया के अंदर, क्योंकि सारी चीज़ें मैंने बनाई है, वो है आपके प्रयोग के लिए बनाई है। संभोग की प्रक्रिया भी ज़रूरी है, क्योंकि संभोग के बिना यह जो संसार है, यह नहीं चलेगा, क्योंकि उत्पत्ति तो संसार की संभोग से ही होती है। लेकिन हम ज़्यादा उसमें प्रवेश कर जाते हैं, हम उसको ज़्यादा गहन चिंतन में ले जाते हैं तो हमें स्वप्न आने स्वाभाविक है। इसलिए उनको छोड़ने के लिए आप ज़्यादा से ज़्यादा भगवान का नाम जप करें, सुमरन करें तो आपको स्वप्न आने बंद हो जाएँगे। तो आशा करते हैं आप समझ गए होंगे। अब हम अपनी वाणी को विश्राम देते हैं। जय श्री राम।